और खंडवा से नरेंद्र पटेल को टिकट दिया है। खंडवा में नरेंद्र पटेल को भाजपा के ज्ञानेश्वर पाटिल से मुकाबला करना है। कांग्रेस ने मुरैना में भाजपा के साथ शिवमंगल के सामने सत्यपाल सिंह सिकरवार को मैदान में उतारा है। और हमारे साथ हमारे संवाददाता इस वक्त राजधानी भोपाल से संदीप भवरकर इस वक्त लाइव हैं। संदीप, खंडवा से नरेंद्र पटेल को टिकट दिया गया है, तो वहीं ग्वालियर और मुरैना से भी प्रत्याशियों को उतार दिया है कांग्रेस पार्टी ने। कितना दिलचस्प मुकाबला आप देख रहे हैं।
देखिए, तीनों चेहरे कांग्रेस के एकदम युवा और नए चेहरे हैं। पहली बात तो ये समझ लेना चाहिए, यानी जो पीढ़ी बदल की बात बीजेपी अभी तक करती थी और ये कहती थी कि कांग्रेस में पुराने लोग ही अपने काबिज हैं और बुजुर्ग लोगों के भरोसे चल रही है, तो ये चीज इस इस बीजेपी के इस आरोप को कांग्रेस धोना चाहती है। इसलिए इन तीनों सीटों पर नौजवान नए युवा चेहरे घोषित किए हैं और इन्होंने पहले कभी लोकसभा का इलेक्शन नहीं लड़ा है। सबसे पहले बात करते हैं मुरैना की। सत्यपाल सिंह नीटू सिकरवार इससे पहले बीजेपी के विधायक हुआ करते थे और कांग्रेस में यह पूरा का पूरा सिकरवार परिवार शामिल हो गया। और जिस तरह से न्यूज स्टेट मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बता रहा है कि ग्वालियर और मुरैना दोनों ही सीटों पर सिकरवार परिवार के प्रभाव का इस्तेमाल कांग्रेस करना चाहती है और इन दोनों में से एक सीट पर इस परिवार को जरूर टिकट मिलेगा। नौजवान चेहरे नीटू सिकरवार वो दावेदार हो सकते हैं। तो मुरैना में जहां सिकरवार परिवार का ज्यादा प्रभाव है, यहां पर नीटू सिकरवार को मैदान में उतारा है। मुरैना बेसिकली यहाँ पर जब उम्मीदवार उतारती है कोई भी राजनीतिक दल तो जातिगत समीकरण खास तौर पर देखती है। यदि किसी दल ने यहाँ पर राजपूत या ठाकुर को उम्मीदवार बनाया है तो दूसरा दल वैसा नहीं करता, लेकिन यहाँ पर मुरैना में यह दिलचस्प मुकाबला हो गया है। मुरैना सीट पर दोनों ही यानी शिवमंगल सिंह तोमर और दूसरे नीटू सिकरवार, ये दोनों राजपूत कैंडिडेट हो गए हैं। यहाँ पर मुकाबला दिलचस्प होगा। मुरैना में राजपूत वोटों के अलावा गुर्जर वोट और एस सी वोटों की भी संख्या ज्यादा है और ये दोनों ही दल ये प्रयास करेंगे कि इन इनको अपना अपने पक्ष में लाया जाए। हालांकि बी एस पी भी यहाँ पर मैदान में कुछ ना कुछ उलटफेर जरूर कर सकती है। तो तीन दलों के बीच में यहाँ पर मुकाबला होगा। ग्वालियर में प्रवीण पाठक पर दाव खेला गया है। प्रवीण पाठक कांग्रेस में जीतू पटवारी की टीम के सदस्य कहे जाते हैं और ये ये मान लीजिए कि ग्वालियर को जिताने की जिम्मेदारी अब जीतू पटवारी पर सीधे सीधे आ चुकी है। यहाँ से जो राज्यसभा सांसद अभी अभी बने हैं अशोक सिंह, इनकी जिम्मेदारी भी होगी। और ग्वालियर में इस अब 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 कोई सिंधिया राजघराने का कोई कैंडिडेट यहाँ मैदान में नहीं है, इसलिए मुकाबला दिलचस्प होगा। यहाँ पर भी दोनों कैंडिडेट नए होंगे, भारत सिंह कुशवाहा और प्रवीण प्रवीण पाठक। दोनों ही लोकल ग्वालियर के नेता रहे हैं, जमीनी पकड़ रखते हैं, नौजवान हैं, पहली बार लोकसभा का इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन इसीलिए चुनौती दोनों के लिए बराबर होगी और यह बराबरी का मुकाबला यहाँ पर कहा जा सकता है। ये सीट ये वो जरूर है जहां भाजपा का प्रभाव होता है और लंबे अरसे से कांग्रेस यहाँ पर कदम नहीं रख पाई है। इस बार कोशिश होगी कि बीजेपी के नए कैंडिडेट के सामने यहाँ पर मैदान में प्रवीण पाठक कुछ ना कुछ जरूर कर जाए।
खंडवा सीट की अगर बात करें तो नरेंद्र पटेल के को मैदान में जरूर उतारा है। ये खंडवा सीट अरुण यादव की परंपरागत सीट कही जाती है और अब यहाँ पर अरुण यादव को जिताना जिम्मेदारी हो जाएगी, क्योंकि नरेंद्र पटेल अरुण यादव खेमे के ही नेता कहे जाते हैं। ये पहले ब्लॉक अध्यक्ष रहे हैं, महामंत्री रहे हैं और इससे पहले उन्होंने विधानसभा का इलेक्शन भी लड़ा था जो हार गए थे। अब इनको लोकसभा की जिम्मेदारी दी है। एक विधानसभा का हारा हुआ कैंडिडेट अब लोकसभा का इलेक्शन लड़ेगा, लेकिन इससे पहले भी हम ये देख चुके हैं कि कई सारे ऐसे लीडर जो विधानसभा का इलेक्शन हारे हैं उनको लोकसभा में जिम्मेदारी दी गई और वो लोकसभा का इलेक्शन जीत गए। तो ये एक दिलचस्प यहाँ खंडवा में बात जरूर होगी। खंडवा में बहुत ज्यादा जातिगत समीकरण मायने नहीं रखते हैं जब तक कि कैंडिडेट ना हो, आ, लेकिन यहाँ पर राजपूत वोटों का एक प्रभाव का, कहा जाता है। मराठी वोटर्स भी यहाँ पर है, तो राजपूत वोटर, मुस्लिम वोटर और मराठी वोटर्स ये मिलकर किनको देंगे, क्योंकि एक तरफ है ज्ञानेश्वर पाटिल, दूसरी तरफ नरेंद्र पटेल यहाँ पर मैदान में है। तो अब यहाँ पर मुकाबला दिलचस्प हो गया है। अरुण यादव को पूरा जोर लगाना होगा यदि वो खंडवा सीट से इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं, पार्टी ने उनको गुना से भी जिम्मेदारी नहीं दी है, तो अब अरुण यादव को फोकस करना होगा कि खंडवा में जो उनके परंपरागत सीट है यहाँ पर अरुण यादव या उनके परिवार के अलावा कोई दूसरा कैंडिडेट को भी वो चुनाव जिताकर ला सकते हैं। यह अरुण यादव के लिए इंडिविजुअली बहुत बड़ी चुनौती है। तो अब उनतीस सीटों पर स्थिति साफ हो चुकी है। मुकाबले दिलचस्प हैं, किसी भी दल को कमतर नहीं आंका जा सकता है।
हाँ,
हालांकि रणनीति के मुकाबले में, प्रचार के मुकाबले में बीजेपी चूंकि यहाँ मध्य प्रदेश में अट्ठाईस सीटें जीत चुकी हैं, उनतीस की तरफ भी उनतीसवीं की तरफ भी उसकी निगाह है, रणनीति बनाई जा रही है। ऐसे में कांग्रेस का स्टैंड क्या होगा? कैंडिडेट के तौर पर तो हमने ये देख पा रहे हैं कि कांग्रेस मजबूती के साथ में मैदान में उतरना चाह रही है।
आपने बताया कि देखिए ग्वालियर में तो जीतू पटवारी की प्रतिष्ठा दांव पर लगी है, जीतू पटवारी के बेहद करीबी माने जाते हैं प्रवीण पाठक। इस, इसके अलावा खंडवा में अरुण यादव को प्रत्याशी नहीं बनाया, अरुण यादव की जगह नरेंद्र पटेल को कांग्रेस पार्टी ने उतारा है। तो कमोबेश वही स्थिति मुरैना में भी है, मुरैना में भी नए प्रत्याशी पर दाव खेला है। तो तीनों प्रत्याशी नए हैं तीनों लोकसभा क्षेत्रों के लिए, और ऐसे में तमाम दिनों से बात कही जा रही थी कि तीन सीटों पर आखिरकार प्रत्याशी भी कांग्रेस पार्टी ने होल्ड क्यों कर रखे हैं। इन सीटों पर लगातार पेंच फंसा था, लगातार नई नई रणनीति बनाई जा रही थी, नए चेहरों की भूमिका में उतारना है, नए चेहरों को देना है। प्रवीण पाठक वर्सेस भरत भरत सिंह कुशवाहा, ग्वालियर में कितना दिलचस्प मुकाबला देखते हैं, क्योंकि दोनों ही प्रत्याशी संदीप हारे हुए प्रत्याशी हैं। भरत सिंह कुशवाहा भी दो हज़ार तेईस का विधानसभा चुनाव हार चुके हैं, दो हज़ार अठारह में विधायक बने, शिवराज सरकार में राज्य मंत्री रहे। प्रवीण पाठक भी दो हज़ार तेईस का विधानसभा चुनाव हार चुके हैं।
देखिए शिवम, ये समझना चाहिए कि ये दोनों केवल दिखाने वाले चेहरे हैं, ये केवल कैंडिडेट है, इनके पीछे संगठन काम कर रहा है या कोई दिग्गज काम कर रहे हैं। प्रवीण पाठक के, के पीछे जीतू पटवारी काम कर रहे हैं और साथ ही साथ में सिकरवार फैमिली, सिकरवार वही परिवार जो नीटू सिकरवार को मुरैना से टिकट दिया गया है, लेकिन ग्वालियर में भी उनका प्रभाव है क्योंकि सतीश सिकरवार जो इस परिवार के मुखिया हैं, उन्होंने इस वो, वो ग्वालियर से ही विधायक हैं। उनकी पत्नी जो है शोभा सिकरवार, वो भी ग्वालियर की मेयर है, कांग्रेस से हैं।
हम्म हम्म
तो सिकरवार परिवार जहां मुरैना में चुनाव लड़ रहा है, वहीं उसकी जिम्मेदारी भी होगी कि वो प्रवीण पाठक को मैदान में उतारे। प्रवीण पाठक एक शालीन सौम्य छवि वाले लीडर हैं, जमीन से उनका जुड़ाव रहा है। विधानसभा इलेक्शन जरूर हार गए हैं, लेकिन विधानसभा लेकिन लोकसभा इलेक्शन में जो ग्वालियर की तासीर है कि वो ऐसे कैंडिडेट्स को पसंद करती है, वो, वो कितना कर पाते हैं यह देखना होगा। लेकिन ओ पी एस भारत सिंह कुशवाहा भी यहाँ पर मैदान में है, जो इलाके में पैठ रखते हैं। और भारत सिंह कुशवाहा नरेंद्र सिंह तोमर खेमे के आते हैं। नरेंद्र सिंह तोमर का भी इस क्षेत्र पर प्रभाव है, उनकी अपनी एक टीम है, उसी टीम के एक मेंबर है भारत सिंह कुशवाहा, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। तो यहाँ पर जो पर्दे के पीछे चुनाव लड़ने वाले लोग हैं, उनकी भूमिका पर भी नजर डालनी होगी।
नहीं, बड़े बड़े सूरमाओं को टिकट नहीं दिया गया, जो लगातार यू पी ए की सरकार में केंद्रीय मंत्री रहे, लगातार सांसद रहे।
बड़े बड़े लोग हैं, संगठन का अपना काम है यहाँ पर। और
अरुण यादव खंडवा से सांसद रहे हैं, उन्हें टिकट ना देके नरेंद्र पटेल को टिकट देना, जो कभी चुनाव नहीं लड़े, ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष रहे, जिला महामंत्री रहे, अभी तक उन्होंने पार्षद तक का चुनाव नहीं लड़ा है, और ऐसे में ज्ञानेश्वर पाटिल को टक्कर देंगे तो क्या अरुण यादव जैसे जो सियासी दिग्गज माने जाते हैं, इनका मोरल डाउन नहीं होगा कांग्रेस पार्टी के अंदर? क्या ये वाकई में अपने मन से काम करेंगे प्रत्याशी के लिए, चुनाव जिताने के लिए?
देखिए, अरुण यादव के सामने बहुत विकल्प नहीं है शिवम यहाँ पर, क्योंकि अरुण यादव ने खंडवा से ज्यादा बेहतर इच्छा ये जताई थी कि वो गुना से इलेक्शन लड़े ज्योतिरादित्य सिंधिया के खिलाफ में। समीकरण ऐसे बने कि उनको टिकट गुना से नहीं दिया गया, खंडवा पर फोकस करने को जरूर कहा गया। खंडवा में इलेक्शन लड़ने की बजाय अरुण यादव ने अपने नाम के साथ में नरेंद्र पटेल का नाम भी आगे बढ़ाया था और उस पर दिल्ली और भोपाल के लीडर्स ने सहमति जताई। तो अरुण यादव की जिम्मेदारी जरूर बन जाती है। वो वो अलग थलग तो नहीं पड़े थे, उनकी मंशा थी चुनाव लड़ने की, लेकिन पार्टी ने उनको ये कहा है या तो आप खंडवा से चुनाव लड़ लीजिए या आपका कैंडिडेट दे दीजिए।
हम्म ठीक है।
उनके कैंडिडेट पर सभी लीडर्स ने भरोसा जताया है।
कांग्रेस की हालांकि संदीप स्ट्रेटजी कितनी काम आती है दो हज़ार चौबीस के रण में, देखना वाकई में दिलचस्प होगा।
तो अरुण यादव अब हताश और निराश होने।
फिलहाल बची हुई तीन सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया। बहुत शुक्रिया आपका संदीप तमाम सारी जानकारी को साझा करने के लिए। मध्य प्रदेश में पहले चरण में छह सीटों पर चुनाव होने हैं और इसको लेकर तैयारियां अब तेज हो गई हैं। छह सीटों पर केंद्रीय मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते, सांसद नकुलनाथ समेत अट्ठासी उम्मीदवार मैदान में हैं। इस बार भी राजनीतिक दलों ने दागदार प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतारने से परहेज नहीं किया है। आखिर कौन कौन से हैं वो उम्मीदवार, इस रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं।
लोकसभा चुनाव के पहले चरण को लेकर तैयारियां तेज होती जा रही हैं। उन्नीस अप्रैल को पहले चरण में मध्य प्रदेश की छह सीटों पर चुनाव होगा। सीधी, मंडला, बालाघाट, शहडोल, जबलपुर, छिंदवाड़ा, ये वो सीटें हैं जहां पहले चरण में वोटिंग होगी। पहले चरण के लिए नामांकन भी पूरा हो चुका है और अब जो जानकारी सामने आई है उसमें ये सामने आया है कि बीजेपी और कांग्रेस ने दागदार प्रत्याशियों को टिकट देने में कोई परहेज नहीं किया है। दरअसल छह सीटों पर अट्ठासी उम्मीदवार मैदान में हैं। सत्रह प्रत्याशियों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। दागदार प्रत्याशियों में दो बीजेपी और दो कांग्रेस के हैं। प्रत्याशियों पर अलग अलग धाराओं में केस दर्ज है। इन सीटों पर प्रत्याशियों ने नामांकन के दौरान अपने शपथ पत्र में आपराधिक मामले दर्ज होने का ब्यौरा दिया है। सीधी में सत्रह प्रत्याशी हैं, चार पर केस दर्ज है। जबलपुर में उन्नीस प्रत्याशी हैं, जिनमें से चार पर केस दर्ज है। मंडला में चौदह प्रत्याशी हैं, एक पर केस दर्ज है। बालाघाट में तेरह प्रत्याशी हैं, चार पर केस दर्ज है। छिंदवाड़ा में पंद्रह प्रत्याशी हैं, चार पर केस दर्ज है। तो शहडोल सीट पर दस प्रत्याशी उतरे हैं, लेकिन किसी पर कोई केस दर्ज नहीं है। निर्वाचन आयोग ने चुनावी मैदान में भाग्य आजमा रहे प्रत्याशियों को अपने आपराधिक मामले नामांकन के साथ बताना अनिवार्य किया है। इसके तहत इन सत्रह प्रत्याशियों ने अपना आपराधिक ब्यौरा पेश किया था। आपराधिक ब्यौरा देने वाले ये नेता हैं। सीधी से कांग्रेस के कमलेश्वर पटेल, बीजेपी के राजेश मिश्रा, सीपीआई के संजय नामदेव, निर्दलीय उम्मीदवार सुनील तिवारी, जबलपुर से राष्ट्रीय निर्माण पार्टी के अशोक राणा, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के उदय साहू, निर्दलीय उम्मीदवार विनय चक्रवर्ती, मंडला से गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के महेश भट्टी पर कई केस हैं। बालाघाट से बीएसपी के कंकर मुजारे, कांग्रेस के सम्राट सिंह, निर्दलीय उम्मीदवार धनेंद्र देव पवार, बनवारी सेठ और राजकुमार पर भी केस दर्ज है। छिंदवाड़ा से बीजेपी के विवेक बंटी साहू, अहिंसा समाज पार्टी के राजेश तांत्रिक कुशवाहा, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी के देवकी राम भलावी, निर्दलीय उम्मीदवार पवन शाह, ये वो उम्मीदवार हैं जिन पर कई केस दर्ज हैं। हालांकि इन प्रत्याशियों पर बहुत गंभीर मामले दर्ज नहीं हैं। इन पर एस सी एस टी एक्ट, उपद्रव के लिए उकसाने और धरना प्रदर्शन में शामिल होने जैसे मामलों में आपराधिक केस दर्ज है। इस बीच सियासी दलों की ओर से अपना अपना तर्क दिया जा रहा है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति सिद्धांत स्पष्ट है। हम राजनीति में अपराधी तत्वों के प्रवेश के विरोध में हैं और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता अपराध और अपराधी दोनों से दूर रहते हैं। जहां तक चुनाव लड़ने का विषय है तो भारतीय जनता पार्टी के जो भी नेता कार्यकर्ता चुनाव मैदान में यदि कोई केस है तो एफिडेविट में उल्लेख है, पर आपको ज्यादातर वो केस मिलेंगे जो राजनीतिक प्रकार के प्रकरण के केस हैं। वहीं दूसरी ओर इंडी गठबंधन, जिसके कोई नेता जेल में कोई बेल में है, तो भाजपा अपराध और अपराधी दोनों के विरोध में है। हम शुद्ध और स्वच्छ राजनीति चाहते हैं।
बीजेपी की सरकार में अगर किसी बीजेपी के नेता पे दर्ज है तो जाहिर सी बात है वो सौ प्रतिशत जेन्युइन है, क्योंकि जेन्युइन जो मुकदमे है वो दर्ज नहीं हो पा रहा है बीजेपी के नेताओं के खिलाफ। E D, C B I, I T तो उनको देखने भी नहीं जाती है, जबकि भले ही नेता पुत्रों के वायरल हो जाते हैं ऑडियो कॉल्स। आज विषय है कांग्रेस पार्टी का। हमारे सौ प्रतिशत नेताओं पे, हम लोगों पे बीजेपी की सरकार में दमनकारी नीतियों के चलते मुकदमे दर्ज कराए गए, सिद्ध कुछ भी नहीं कर पाए आज तक। सर्वाधिक विधायकों और मुकदमे दर्ज कराए गए। ऐसे में अगर टिकट काटने के ऊपर आएंगे तो क्या सबके काट देंगे? जब तक चार्जेस साबित नहीं हो जाएं तब तक मुझे लगता है कि ये ऐसी कोई बात करना, किसी का टिकट काटना, ये जल्दबाजी होगा, क्योंकि सर्वाधिक मामलों के में क्लीन चिट ही मिलती है।
उधर आपराधिक मामलों से जुड़े नेताओं को प्रत्याशी बनाए जाने पर सामाजिक कार्यकर्ताओं की ओर से सवाल उठाया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि इन नेताओं पर लंबित मामले अभी के हैं, इन नेताओं पर दर्ज प्रकरण कई साल पुराने हो चुके हैं। यही नहीं, सांसदों और विधायकों के खिलाफ दर्ज आपराधिक मामलों की त्वरित सुनवाई को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने समय समय पर आदेश जारी किए हैं। साल दो हज़ार सत्रह में सांसदों विधायकों के लंबित आपराधिक मामलों की त्वरित सुनवाई के लिए राज्यों में विशेष कोर्ट गठित करने का आदेश दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद भी कितने मामले सांसदों, विधायकों और नेताओं के खिलाफ लंबित हैं। ऐसे में राजनीतिक दलों ने दागी उम्मीदवार पर दांव लगाने से परहेज नहीं किया है। भोपाल से अतुल शर्मा के साथ।